Patanjali Yogpeeth को सुप्रीम कोर्ट ने जो दी वार्निंग, अब इस मामले में योग गुरु ramdev जी ने अपनी चुप्पी तोड़ी और उन्होंने कहा कि अगर इस तरह के इल्ज़ाम अगर हो तो फिर उन्हें फांसी से भी कोई आपत्ति नहीं है। जी हाँ, देखा जा रहा है कि इस मामले में ramdev baba ने खुद ही ये बयान दिया है और इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि जो लोग ये खबर फैला रहे हैं कि इस योगपीठ पर जुर्माना लग चुका है तो वो ऐसा ना करे। लेकिन यहीं पे आती है एक और प्रश्न, और वो है कि ramdev baba ने ये पूरी बयानबाजी के दौरान उन्होंने कहा कि बदनाम करने की कोशिश की जा रही है patanjali को, तो ये साजिश किसकी है, ramdev baba के खिलाफ या patanjali के खिलाफ? ये प्रश्न अब उठ रहा है कि कहां से और क्यों patanjali को बदनाम करने की कोशिश या साजिश की जा रही है।
यदि हम झूठे हैं तो हमारे ऊपर सैकड़ों नहीं हजारों करोड़ का जुर्माना लगाएं और हमें डेथ पेनल्टी भी दें तो हमें स्वीकार है। लेकिन यदि हम झूठ नहीं बोल रहे हैं तो जो झूठे प्रोपेगेंडा कर रहे हैं उनके ऊपर दंड, दंड लगाओ, उनके ऊपर जुर्माना लगाओ। मैं इस बात को क्यों कह रहा हूं, क्योंकि ये पिछले पांच वर्षों से बहुत खतरनाक प्रोपेगेंडा चल रहा है swami ramdev को, patanjali को टारगेट करके। योग, आयुर्वेद, नेचुरोपैथी और महर्षि चरक, सुश्रुत, धन्वंतरी आदि ऋषियों के करोड़ों वर्षों पुरानी ज्ञान, ज्ञान परंपरा को झुठलाने के लिए कि आयुर्वेद में कुछ नहीं रखा।
जिस तरह से ramdev baba ने अपनी चुप्पी तोड़ी, इससे साफ पता चल रहा है कि वो अब ये बताना चाह रहे हैं कि patanjali की कोई ऐसा भ्रामक विज्ञापन patanjali नहीं दिखाती है, ऐसा ही उन्होंने आज कहा है। और इस मामले में एक बड़ी जो बात उठकर आ रही है कि उन्होंने साजिश की तरफ इशारा किया है, तो ये साजिश उनके खिलाफ कौन कर रहा है, ये प्रश्न एक बहुत ही बड़ी अभी उठकर आ रही है कि जिस तरह से उन्होंने ये अभियोग किया है कि उनके विरुद्ध या patanjali के विरुद्ध एक कोई ना कोई कोई षड्यंत्र चल रहा है, तो ये षड्यंत्र कौन कर रहा है, ये प्रश्न अब चारों तरफ से फैल रहा है। और उसी के साथ एक और, अ, जो बात उन्होंने कही, जब संवादकों ने उनसे ये प्रश्न किया, पत्रकारों ने उनसे प्रश्न किया कि जिस तरह से कोरोना के वैक्सीन लेने के बाद लोगों को दिक्कतें हो रही है, तो इस मामले में वो क्या कहेंगे, तो इस मामले में भी उन्होंने बयान देते हुए कहा कि इस मामले में वो चुप्पी साधेंगे, क्योंकि आने वाला है लोकसभा चुनाव 2024 और उसके पहले वो ऐसा कुछ नहीं बोलना चाहते जिससे कि वो मुसीबतों में पड़े।
या फिर patanjali मुश्किलों में पड़े। तो ramdev जी ने ये किसकी तरफ इशारा करते हुए ये बात कही, अभी ये प्रश्न तो उठ ही रहा है कि साजिश कौन कर रहा है patanjali के खिलाफ। आपको एक और बार बता दें कि ठीक क्या हुआ था patanjali के इस पूरे घटना में। देखा गया था कि शीर्ष अदालत या सुप्रीम कोर्ट ने एक वार्निंग दी थी और उस वार्निंग के दौरान जो सुप्रीम कोर्ट योग गुरु baba ramdev की कंपनी patanjali आयुर्वेद को मंगलवार को कड़ी फटकार लगाई थी, ऐसी ही खबर आई थी। कोर्ट ने एलोपैथिक दवाइयों को लेकर patanjali के भ्रामक विज्ञानों पर कंपनी को आड़े हाथों लिया था। जस्टिस अहसानुद्दीन अमानुल्लाह और जस्टिस प्रशांत कुमार मिश्रा के पीठ ने patanjali को चेतावनी देते हुए कहा था कि अगर उनके उत्पादों को लेकर इसी तरह के भ्रामक विज्ञापनों का प्रसारण जारी रहेगा तो उन पर एक करोड़, जी हाँ एक करोड़ रुपए का जुर्माना लग सकता है। कोर्ट ने patanjali आयुर्वेद की भविष्य में इस तरह के भ्रामक विज्ञापन प्रकाशित करने से बचने की सलाह भी दी। अदालत ने कहा कि patanjali को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि वह प्रेस में इस तरह के बयान देने से दूरी बनाए रखें। तो आपने देखा कि किस तरह से अदालत ने ये बात कही patanjali को और patanjali पीठ को संबोधित करते हुए, और उसके साथ ही ramdev baba का ये बयान कि उनके खिलाफ चल रही है साजिश, एक कई और इशारा तो नहीं है। लोकसभा चुनाव के पहले उनकी ये बयानबाजी बहुत ही गुरुत्वपूर्ण मानी जा रही है। तो क्या जा रहा है, किस तरफ जा रहा है ये पूरा मसला, उस पर तो अपडेट खबर हम आपको देते रहेंगे। और सामने ही है लोकसभा चुनाव, तो लोकसभा चुनाव को लेकर भी हर एक अपडेट हम पहुंचाते रहेंगे आप तक। देखते रहिएगा Digital Khabrilal, खबरें आपकी नजर हमारी।